हेलो गाइज आज आप लोगों के लिए में चिकन फ्राइट राइस की रेसिपी लेकर आई हूं जो कि बिल्कुल रेस्टोरंट स्टाइल जैसे बनते हैं चलिए गाइज साथ मिलकर बनाते हैं तो टेबल स्पुन सोया सॉस बाइज बाइज ब्लाक फेपर है बिंच ऑफ टर्मेरिक पौडर तो टेबल स्पुन विनिगर एंट टेबल स्पून मिल्क लिए हैं मैंने टी गार्लिक मेरे पास पने एक चिकन क्यूप नहीं होगा हमें और सॉल्ट अभी हम बिलकुल एंड में प्रिट करेंगे, 400 g बॉनलेस चिकन में इस ट्रिप्स में कट कर लिया है, 3 एग्स हैं मेरे पास, 2 कप स्कूफ राइस है, 1 कप फ्रोजन रेजिटिबल्स है, 1 कप खिम्ला मिर्च, 1 कप मैंने ग्रीन अनियन लिया है, जिसके ग्रीन पार्ट मैंने सेपरेट कर दिया है, अब ह ऐसे करने का मकसद तरफ इसलिए होता है कि अन्डे को कलर है वो जब हम राइस में इसको एड़ करेंगे, वो विल्कुल ऐसा ही आए कि जैसा कि आप रेस्टरों में चानीज राइस खा रहे होते हैं, एक पैन लेंगे, मैं आपको पताना भूलगी, मैं सेसमी सी डॉयल यू अब हमें एक बड़ा पैन लेंगे, इसमें 3-4 टेबल स्पून ओयल च्विंकल कर दूँगी मैं, आप गार्लिक है वो इसमें एड़ कर देंगे, फ्राइ करेंगे इसे, जैसे ही फ्राइ हो जाएगा हम इसमें अपना टेक्टर अड़ कर देंगे, इसमें अपना टेक्टर प्रषक जाएगा है, बिलकोल ऐसे ही ऐसे खालन ओललद चाहिए लकार क्टर चैंजन का वाइट-खालन में एड़ कर देंगे, ग्रीन अनियन का वाइट पाउटन एड़ कर देंगे, अध्र अभी याट अब्रेवान प्रेंगे, अड़ द मैं टेसे असे अष्य तरीके से ह अब इसमें अपने spices एड़ कर देंगे वाइसोस में एड़ कर दिया है white pepper है वेनिगर है और black pepper अभी salt इसमें हमने एड़ नहीं करना देखिए कितना colorful और इतना प्यारा सा ये वेजटेबल का color आ रहा है ये बड़े ही जबदस यमी राइस क्यार होने जा रहे हैं इसे हम 3-4 मिनट्स के लिए fry करेंगे तो देखिए गाइस 3-4 मिनट्स हो गए और हमारे ये वेजटेबल अच्छी तरीके से फ्राइए हो चुकी है अब इसमें हम अपना एग एड़ कर द इसमें कुछ green part add कर दूंगी onion का मैंने जो पहले अड़ नहीं किया था अब राइस को slowly slowly mix करेंगे अच्छे तरीके से layers लगाएंगे इसकी तो देखिए गाइस यमी से हमारे chicken fried rice तयार हो गए है इस stage पर taste करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा नमक एड़ कर रही है तो देखिए गाइस कितनी जल्दी इस फिरपट से हमारे chicken fried rice तयार हो गए हैं बहुत यमी बनते हैं और बिलकुल ऐसे लगता है कि आप रेस्टरम ने बैट यह चाइनीज राइस खा रहे हैं मैं इसे चिकन शैशली के साथ सर्फ कर रही हूं आई होप कि आपको मेरी यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी तो गाइस मुझे फीडबेक जूर दीजएगा और आपको बताते चलू कि मैंने अपने ही यूर्स की फर्माईश पर इस रेसिपी को आज आप लोगों दिली